नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का SIKSHA CITY के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, ये हमारा लेखपाल भर्ती परीक्षा के क्रैश कोर्स का वीडियो सिक्स है तथा आज के इस वीडियो में हम उत्तर प्रदेश पंचायती राज से संबंधित जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट बन सकते हैं उन सभी को कवर करेंगे। जैसे हम इस वीडियो में ग्राम पंचायत को कवर करेंगे, क्षेत्र पंचायत को कवर करेंगे और जिला पंचायत से जुड़े सभी महत्वपूर्ण तथ्यों को कवर करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देख लेते हैं कौन-कौन से इंपॉर्टेंट फैक्ट और पॉइंट बन सकते हैं उत्तर प्रदेश पंचायती राज से संबंधित। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम उत्तर प्रदेश के पंचायती राज के बारे में बात करेंगे। तो आइए सबसे पहले जान लेते हैं कि पंचायती राज का जिक्र जो है हमारे संविधान के किस अनुच्छेद में किया गया है। तो जैसा कि आप सभी को पता है, हमारा जो अनुच्छेद यानी कि हमारा जो आर्टिकल 40 है, आर्टिकल 40 है, यह डीपीएसपी के अंतर्गत आता है। आप याद देखिएगा, हमारा जो डीपीएसपी है जिसको हम हिंदी में हिंदी में कहते हैं राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत, इसी के अंतर्गत आता है आर्टिकल 40 तथा इसी आर्टिकल 40 के अंतर्गत यह प्रावधान किया गया है कि राज्यों में पंचायतों की स्थापना की जाएगी। तो आप इसे याद देखिएगा, अनुच्छेद 40 जो है यह प्रावधान करता है कि प्रत्येक राज्यों में ग्राम पंचायतों की स्थापना की जाएगी। तो ये आर्टिकल आपके लिए सुपर इंपॉर्टेंट, आप याद रखिएगा। आर्टिकल 40 का संबंध किससे किससे है? तो राज्यों में ग्राम पंचायतों की स्थापना से। तो आप इसे याद रखिएगा। तथा यह जो आर्टिकल 40 है यह डीपीएसपी से संबंधित, यानी कि राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत के अंतर्गत आर्टिकल 40 यानी कि अनुच्छेद 40 को रखा गया है। तो आप इसे याद रखिएगा, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो लगातार एग्जाम में पूछा गया है। इसके बाद आपको पता होना चाहिए कि श्री श्री बलवंत राय मेहता जो समिति थी उसकी सिफारिशों के आधार पर विकेंद्रीकरण के सिद्धांत के अनुरूप उत्तर प्रदेश पंचायत एवं जिला पंचायत अधिनियम 1961 ईस्वी में क्रियान्वित किया गया था। तो आप इसे याद रखिएगा, बलवंत राय मेहता समिति की सिफारिशों के आधार पर ही विकेंद्रीकरण के सिद्धांतों के अनुरूप उत्तर प्रदेश क्षेत्र पंचायत व जिला पंचायत अधिनियम 1961 ईस्वी में क्रियान्वित किया गया था। तो आप इसे याद रखिएगा। तथा अधिनियम के अनुसार प्रदेश में त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था प्रारंभ हुई। तो आप इसे याद देखिएगा, बलवंत राय मेहता जो समिति थी, समिति आपके लिए सुपर इंपॉर्टेंट है। बलवंत राय मेहता जो समिति थी इसने त्रिस्तरीय यानी कि तीन स्तर पे पंचायती राज व्यवस्था की सिफारिश की थी। तो आप इसे याद देखिएगा, बलवंत राय मेहता ने जो है त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था को शुरू करने का जो है सिफारिश किया था। तो आप इसे याद रखिएगा, ये कई बार एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है। इसके साथ ही जो हमारा संविधान संशोधन हुआ था, तिहत्तरवां संविधान संशोधन, यह पंचायती राज से संबंधित है। इसे आप याद रखिएगा, पंचायती राज से संबंधित है हमारा जो संविधान संशोधन किया गया था, तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे में, ऐसे आप याद रखिएगा।
जो हमारा तिहत्तरवां संविधान संशोधन किया गया था उन्नीस सौ बानवे में, यह पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित था तथा इस संविधान संशोधन के अंतर्गत हमारे संविधान में भाग नौ में अनुच्छेद दो सौ तिरालीस ए से दो सौ तिरालीस ओ तक जो है पंचायती राज संस्थाओं को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया था। आप इसे याद देखिएगा, जो पंचायती राज संस्थाएँ हैं उनसे संबंधित हमारे संविधान में कौन सा आर्टिकल है, तो आर्टिकल 243 ए से लेके 243 ओ तक। तो आप इसे याद रखिएगा, ये भी कई बार एग्जाम में पूछा गया है। तो आपको कितनी चीज़ें याद रखनी है पंचायती राज से जुड़ी हुई, तो पंचायती राज से जुड़ा जो संविधान संशोधन है आपको याद रखना है तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे में, तथा पंचायती राज से संबंधित कौन सा आर्टिकल है, तो दो सौ तिरालीस ए से लेके दो सौ तिरालीस ओ तक का जो आर्टिकल है यह पंचायती राज व्यवस्था से आधारित है। तो आप इसे याद रखिएगा, मोस्ट इम्पॉर्टेंट। इसके साथ ही इस संशोधन ने, आप याद देखिएगा, यह जो संशोधन किया गया था तिहत्तरवां संविधान संशोधन, इस संशोधन के अनुक्रम में उत्तर प्रदेश पंचायत विधि संशोधन विधेयक उन्नीस सौ चौरानवे में पारित किया, जो चौबीस अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे से प्रदेश में प्रवृत्त यानी कि लागू हो गया। तो इसे भी आप याद रखिएगा, पंचायतों को आर्थिक रूप से सुदृढ़ करने एवं स्वशासन की इकाई के रूप में सक्षम बनाने के लिए संविधान की ग्यारह अनुसूची के कार्यों को पंचायतों को हस्तांतरित किया गया। तो आप इसे याद रखिएगा, जो पंचायती राज से संबंधित विषय हैं उनको अनुसूची ग्यारह में सम्मिलित किया गया। तो इसे भी आप याद रखिएगा, सुपर इंपॉर्टेंट। आपको पता होगा हमारे भारतीय संविधान में कितने शेड्यूल यानी कि अनुसूची हैं, तो हमारे भारतीय संविधान में टोटल बारह अनुसूचियां हैं, जिसमें से जो ग्यारहवीं अनुसूची हमारी है उसमें पंचायती राज से संबंधित जो विषय हैं उनको सम्मिलित किया गया है। तो इसे भी आप याद रखिएगा, हमारे संविधान की जो ग्यारहवीं अनुसूची है उसमें पंचायती राज के विषयों को सम्मिलित किया गया है, तो इसे भी आप याद रखिएगा। तथा उत्तर प्रदेश में अधिसूचना दिनांक 23 अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे के द्वारा पंचायतों का जो चुनाव है राज्य निर्वाचन आयोग के द्वारा उन्नीस सौ पंचानवे से किया जा रहा है। तो इसे भी आप याद देखिएगा, उत्तर प्रदेश में जो है पंचायतों का चुनाव है राज्य निर्वाचन आयोग के द्वारा उन्नीस सौ पंचानवे से किया जा रहा है। तो इसे भी आप याद रखिएगा, ये फैक्ट आपके लिए इंपॉर्टेंट है। इसके साथ ही उत्तर प्रदेश में त्रिस्तरीय पंचायती राज की व्यवस्था है, कौन कौन सी, जिला पंचायत, क्षेत्र पंचायत और ग्राम पंचायत व्यवस्था लागू है। तो इसे भी आप याद देखिएगा, उत्तर प्रदेश में त्रिस्तरीय व्यवस्था कौन कौन सी है, तो पहले आपकी जिला पंचायत हो गई, उसके बाद क्षेत्र पंचायत और ग्राम पंचायत। तो इसी के बारे में हम आगे के स्लाइड में डिस्कस करेंगे कि ग्राम पंचायत से इंपॉर्टेंट पॉइंट कौन कौन से बन सकते हैं, क्षेत्र पंचायत के इंपॉर्टेंट पॉइंट कौन कौन से हैं और ग्राम पंचायत के इंपॉर्टेंट पॉइंट कौन कौन से हैं। तो इसे आप याद रखिएगा, इसी त्रिस्तरीय व्यवस्था का जिक्र किया था किसने, बलवंत राय मेहता ने। तो इसे आप याद रखिएगा। अगला हमारा पॉइंट है पंचायती मतलब ग्राम पंचायत स्तर पर सबसे अधिक प्रभावी संस्था आपकी होती है ग्राम सभा। तो इसे आप याद आप याद रखिएगा, ग्राम पं, ग्राम पंचायत स्तर पे सबसे अधिक जो प्रभावी संस्था मानी गई वो है ग्राम सभा है, जिसमें सभी योजनाएँ एवं बजट रखकर अनुमोदित कराया जाता है। तो आप इसे याद रखिएगा, ग्राम पंचायत स्तर पे सबसे अधिक प्रभावी संस्था आपकी होती है ग्राम सभा। अगला हमारा है इसी प्रकार क्षेत्र पंचायत एवं जिला पंचायत की बैठकों में भी उनसे संबंधित योजनाओं एवं बजट को अनुमोदित कराया जाता है। वर्तमान में उत्तर प्रदेश में उनसठ हज़ार एक सौ तिरसठ ग्राम पंचायत, आठ सौ इक्कीस क्षेत्र पंचायत और आठ हज़ार एक सौ पैंतीस पैंतीस न्याय पंचायत एवं पचहत्तर जिला पंचायत हैं। ये फैक्ट भी आप याद रखिएगा, उत्तर प्रदेश में प्रति प्रेजेंट टाइम यानी कि वर्तमान में उनसठ हज़ार एक सौ तिरसठ ग्राम पंचायतें हैं, आठ सौ इक्कीस क्षेत्र पंचायतें हैं, आठ हज़ार एक सौ पैंतीस न्याय पंचायत और सब पचहत्तर जिला पंचायत हैं। तो आप इसे याद रखिएगा, ग्राम पंचायत का जो अध्यक्ष होता है वह सरपंच या ग्राम प्रधान होता है तथा इसके सहयोग हेतु ग्यारह सदस्य भी होते हैं। तो इसे आप याद रखिएगा, ग्राम पंचायत का अध्यक्ष आपका सरपंच या ग्राम प्रधान होता है तथा इसके सहयोग हेतु ग्यारह सदस्य भी इसके अंतर्गत आते हैं। तो आप इसे याद रखिएगा, ग्राम प्रधान के सहयोग हेतु ग्यारह सदस्य नामांकित किए जाते हैं। अगला हमारा जो हम बात करेंगे पंचायती राज ढांचा जो है उत्तर प्रदेश में प्रेजेंट टाइम में है। तो सबसे निचले ढांचा की हम बात करेंगे तो आप देख रहे हैं सबसे निचले स्तर पे आपका आता है ग्राम स्तर पे, इसमें ग्राम प्रधान मेन होता है वो और पंचायत सचिव होता है। उसके बाद ब्लॉक स्तर आता है, ग्राम <clears throat> ग्राम स्तर के ऊपर होता है ब्लॉक स्तर, इसमें जो मुख्य होता है खंड विकास अधिकारी तथा इसमें आता है सहायक विकास अधिकारी, ये दोनों होते हैं ब्लॉक स्तर के अंतर्गत आते हैं। उसके बाद ब्लॉक स्तर के ऊपर आपका आता है जिला स्तर, जिला स्तर में आपका होता है मुख्य विकास अधिकारी, इसके अंतर्गत आते हैं परियोजना निदेशक, जिला विकास अधिकारी और उपयुक्त उपायुक्त मनरेगा। तथा जिला स्तर के ऊपर आपका आता है मंडल स्तर तथा मंडल स्तर में जो मुख्य अधिकारी होता है वो होता है संयुक्त विकास आयुक्त। तो इसे आप याद रखिएगा। तथा सबसे ऊपरी स्तर होता है आपका राज्य स्तर तथा राज्य स्तर पर सबसे मुख्य अधिकारी आपका होता है विकास आयुक्त। तो यह पंचायती राज ढांचा था उत्तर प्रदेश का, इसे आप एक बार देख लीजिएगा, यहाँ से भी प्रश्न आपके एग्जाम में पूछा जाएगा। इसके बाद अब हम बात करेंगे ग्राम पंचायत के बारे में। तो उत्तर प्रदेश में जो ग्राम पंचायत का पहली बार स्थापना है पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ उनचास को किया गया था। ये डेटा आपके लिए इंपॉर्टेंट है। उत्तर प्रदेश में पंचायत का जो गठन है पहली बार पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ उनचास को किया गया था। गाँव ग्राम पंचायतों का गठन यथासंभव एक हज़ार की आबादी पर किया जाता है। तो इसे भी आप याद देखिएगा, ग्राम पंचायतों का जो गठन है वह यथासंभव एक हज़ार की आबादी पर किया जाता है।
पंचायतों में मतदान करने के लिए न्यूनतम आयु अठारह वर्ष रखी गई है तथा पंचायतों के सदस्य एवं प्रधान वो या अन्य पदाधिकारियों के लिए न्यूनतम आयु 21 वर्ष है। ग्राम पंचायत का अध्यक्ष जो होता है आपका ग्राम प्रधान होता है। तो इसे आप याद देखिएगा, ग्राम पंचायत का अध्यक्ष आपका होता है ग्राम प्रधान। ग्राम प्रधान का जो चुनाव होता है प्रत्यक्ष रूप से ग्राम सभा के मतदाताओं के द्वारा किया जाता है। तो इसे आप याद देखिएगा, ग्राम प्रधान का जो चुनाव होता है वह प्रत्यक्ष यानी कि डायरेक्ट रूप से ग्राम सभा के मतदाताओं के द्वारा किया जाता है। ग्राम पंचायत के सदस्यों का चुनाव भी प्रत्यक्ष रूप से मतदाताओं के द्वारा किया जाता है। उप प्रधान का चुनाव ग्राम पंचायत के चुने हुए सदस्यों के द्वारा किया जाता है तथा ग्राम पंचायत के सदस्यों की संख्या का निर्धारण जनसंख्या के आधार पर किया जाता है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप याद रखिएगा। ग्राम पंचायत के सदस्यों की संख्या का जो निर्धारण है यह जनसंख्या के आधार पर किया जाता है, जो इस प्रकार है। एक हजार एक जनसंख्या पर नौ सदस्य होंगे, यानी जो ग्राम पंचायत के सदस्यों की संख्या है वह जनसंख्या के आधार पर निर्धारित की जाती है तथा जिस ग्राम पंचायत में एक जिस जिस ग्राम पंचायत की एक हज़ार जनसंख्या होगी उस एक हज़ार जनसंख्या पर नौ सदस्य होंगे, तो इसे आप याद रखिएगा। तथा एक हज़ार से अधिक किंतु दो हज़ार से कम जनसंख्या पर ग्यारह सदस्य होंगे। आप याद रखिएगा, जिस ग्राम पंचायत में मतलब एक हज़ार से अधिक किंतु दो हज़ार से कम वहाँ के मतदाता यानी कि वहाँ की जनसंख्या है तो वहाँ पे ग्यारह सदस्य होंगे तथा जिस ग्राम पंचायत में दो हज़ार से अधिक किंतु तीन हज़ार से कम जनसंख्या है वहाँ पे तेरह सदस्य होंगे तथा तीन हज़ार से अधिक जनसंख्या पर पंद्रह सदस्य होंगे। तो इसे भी आप याद रखिएगा, ये सुपर इम्पॉर्टेंट पॉइंट है। यहाँ से लेके कहाँ से लेके तो ग्राम पंचायतों के सदस्यों की संख्या के निर्धारण से लेके यहाँ तक यानी कि पंद्रह सदस्य होंगे तक, ये जो पॉइंट है आपका सुपर इंपॉर्टेंट है, इसे आप नोट डाउन कर लीजिएगा। यहाँ से आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंट प्रश्न पूछा जाएगा। अगला हमारा है ग्राम पंचायत की बैठक। तो कार्य संपादन हेतु ग्राम पंचायत की बैठक सामान्यतः प्रत्येक मास में कम से कम एक बार होगी। दो लगातार बैठकों के बीच दो मास से अधिक का अंतर नहीं होना चाहिए। तो आप इसे याद देखिएगा, ग्राम पंचायतों की दो लगातार बैठकों के बीच में दो महीने से अधिक का अंतर नहीं होना चाहिए। किसी ग्राम पंचायत की प्रथम बैठक उस ग्राम पंचायत के गठन के तीस दिन के भीतर होनी अनिवार्य है। सुपर इंपॉर्टेंट है, आप देखिएगा, किसी ग्राम पंचायत की जो प्रथम बैठक है उस ग्राम पंचायत के गठन के तीस दिन के भीतर होनी इसेंशियल यानी कि अनिवार्य की गई है। तो इसे आप याद रखिएगा। ग्राम पंचायत का सचिव ग्राम विकास अधिकारी होता है। इसे आप याद रखिएगा, ग्राम पंचायत का जो सचिव होता है वह ग्राम विकास अधिकारी यानी कि वीडीओ होता है तथा एक ग्राम विकास अधिकारी वर्तमान में पाँच ग्राम पंचायतों का कार्य देखता है। जैसे आप याद देखिएगा, जो एक ग्राम विकास अधिकारी है वह वर्तमान में यानी कि प्रेजेंट में पाँच ग्राम पंचायतों का कार्य देखता है। तो इसे भी आप याद रखिएगा, ये भी आपके एग्जाम में प्रश्न पूछा जा सकता है।
कि जो एक ग्राम विकास अधिकारी है कितने ग्राम पंचायतों का कार्य देखता है? तो पाँच ग्राम पंचायतों का कार्य देखता है एक ग्राम विकास अधिकारी। तो ये हंड्रेड परसेंट आपके एग्जाम में प्रश्न पूछा जाएगा, तो इसे भी आप याद रखिएगा। अगला हमारा है ग्राम सभा की बैठक। तो आइए इसके बारे में बात कर लेते हैं। प्रत्येक ग्राम सभा की प्रतिवर्ष दो बैठकें होंगी। एक खरीफ की बैठक यानी खरीफ की फसल कटने के तुरंत बाद बुलाई जाएगी तथा दो दूसरी जो बैठक होगी रबी की बैठक जो रबी की फसल कटने के तुरंत बाद संपन्न होगी। तो ग्राम सभा की दो बैठकें अनिवार्य होती हैं प्रतिवर्ष। कौन कौन सी? पहली बैठक होती है खरीफ की बैठक और दूसरी होती है रबी की बैठक। तो ये दोनों बैठकें आप याद रखिएगा। अब हम बात करेंगे क्षेत्र पंचायतों के बारे में। तो प्रत्येक क्षेत्र पंचायत में एक प्रमुख तथा एक उप प्रमुख एवं सदस्य होते हैं। जैसे आप याद देखिएगा, जो आपकी प्रत्येक क्षेत्र पंचायत होती है इसमें एक प्रमुख होता है तथा एक उप प्रमुख और सदस्य होते हैं। सदस्यों का जो चुनाव है प्रत्यक्ष रूप से मतदाताओं के द्वारा किया जाता है तथा आप याद देखिएगा जो क्षेत्र पंचायत के सदस्य होते हैं उनका चुनाव प्रत्यक्ष रूप से मतलब वोटर के द्वारा यानी कि मतदाताओं के द्वारा किया जाता है तथा प्रमुख एवं उप प्रमुख का चुनाव सदस्यों के द्वारा अपने सदस्यों के बीच से किया जाता है। तो ये दोनों अंतर आप याद रखिएगा। सदस्यों का जो चुनाव है प्रत्यक्ष रूप से मतदाताओं के द्वारा किया जाता है, यानी क्षेत्र पंचायत के जो सदस्य होते हैं उनका चुनाव जो है मतदाताओं के द्वारा किया जाता है, परंतु क्षेत्र पंचायत के जो प्रमुख और उप प्रमुख होते हैं उनका चुनाव जो सदस्य मतदाताओं के द्वारा चुने जाते हैं उनके द्वारा किया जाता है, यानी सदस्यों के द्वारा जो है प्रमुख और उप प्रमुख को चुना जाता है। तो इसे भी आप याद रखिएगा। अगला हमारा है क्षेत्र पंचायत का सचिव कौन होता है? तो खंड विकास अधिकारी की वीडियो जो होता है वह क्षेत्र पंचायत का सचिव होता है। तो इसे आप याद रखिएगा, क्षेत्र पंचायत का सचिव कौन होता है? तो बीडीओ यानी कि खंड विकास अधिकारी जो होता है यह क्षेत्र पंचायत का सचिव होता है। अगला हमारा है जिला पंचायत। तो जिला पंचायत प्रत्येक जिले में गठित की जाती है। जिला पंचायत के सदस्यों का जो चुनाव है प्रत्यक्ष रूप से मतदाताओं के द्वारा किया जाता है। तो इसे आप याद रखिएगा, जिला पंचायत के सदस्यों का जो चुनाव है प्रत्यक्ष रूप से यानी कि डायरेक्ट रूप से मतदाताओं के द्वारा किया जाता है। जिला पंचायत के अध्यक्ष एवं उपाध्यक्ष का चुनाव चुने हुए सदस्यों द्वारा अपने सदस्यों के बीच से किया जाता है। जिला पंचायत का सचिव जिले का मुख्य विकास अधिकारी यानी कि पंचायती राज अधिकारी होता है। तो इसे आप, आप याद रखिएगा, जिला पंचायत का जो सचिव होता है जिले का मुख्य विकास अधिकारी या पंचायती राज अधिकारी होता है। तो इसे आप याद रखिएगा। अब हम बात करेंगे जिला पंचायत व क्षेत्र के अंतर्गत छह समितियों का गठन किया, यानी जिला पंचायत व क्षेत्र के अंतर्गत जो है छह समितियों का गठन किया जाता है। प्रशासनिक समिति, नियोजन एवं विकास समिति, शिक्षा समिति, निर्माण कार्य समिति, पांचवी आपकी स्वास्थ्य एवं कल्याण समिति हो गई और छठवीं आपकी हो गई जल प्रबंध समिति। यानी जिला पंचायत के अंतर्गत जो है छह समितियों का गठन किया जाता है। ये छह समितियाँ कौन-कौन सी हैं, इन्हें आप एक बार देख लीजिएगा। अब हम लास्ट में डिस्कस करेंगे ग्राम प्रधान को हटाने की प्रक्रिया। ये सुपर इंपॉर्टेंट है, इसे आप बिल्कुल ध्यान से पढ़िएगा। तो ग्राम प्रधान को हटाने हेतु ग्राम पंचायत द्वारा एक विशेष बैठक बुलाई जाती है, जिसकी पंद्रह दिन पूर्व सूचना देनी अनिवार्य होती है। तो आप इसे याद देखिएगा, ग्राम प्रधान को हटाने के लिए ग्राम पंचायत द्वारा एक विशेष बैठक बुलाई जाती है, जिसकी जो सूचना है पंद्रह दिन पूर्व देनी अनिवार्य की गई है। तो इसे आप याद देखिएगा। इस बैठक में ग्राम सभा के उपस्थित और मतदाता मतलब ग्राम सभा के उपस्थित और मतदान करने वाले सदस्यों के दो तिहाई बहुमत द्वारा प्रधान को हटाया जा सकता है। ग्राम प्रधान को हटाने के लिए बुलाई गई विशेष बैठक के लिए गणपूर्ति का होना अनिवार्य है तथा उस ग्राम सभा के एक तिहाई सदस्यों से कम नहीं होनी चाहिए। तो इसे आप याद देखिएगा, जो है ग्राम सभा को मतलब ग्राम प्रधान को हटाने के लिए बुलाई गई बैठक के लिए गणपूर्ति का होना अनिवार्य है, यानी कि आवश्यक है, जो उस ग्राम सभा के एक तिहाई सदस्यों से कम नहीं होनी चाहिए। तो इसे भी आप याद देखिएगा। यदि बैठक में गणपूर्ति या अपेक्षित बहुमत न होने के कारण प्रधान को हटाने हेतु पारित न हो सके तो उसी प्रधान को हटाने के लिए दूसरा इस प्रकार का प्रस्ताव उस बैठक से एक वर्ष के भीतर नहीं लाया जा सकता। यानी मान लीजिए पहले वर्ष यानी ग्राम प्रधान को हटाने के लिए जो बैठक की गई थी उसमें प्रधान किसी कारणवश से नहीं हट पाता है, तो अगली बार हटाने का जो प्रस्ताव है एक वर्ष के बाद ही लाया जा सकता है। तो इसे भी आप याद रखिएगा। तथा अगला हमारा है संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची में उल्लिखित उनतीस विषयों में से सोलह विषयों के कार्य उत्तर प्रदेश में ग्राम पंचायतों को हस्तांतरित किए गए हैं। तो इसे आप याद रखिएगा, जो हमारी ग्यारहवीं ग्यारहवीं अनुसूची है यानी कि हमारा जो इलेवन शेड्यूल है यह ग्राम मतलब पंचायती राज से संबंधित है तथा इसमें जो है पंचायती राज से संबंधित उनतीस विषयों का जिक्र किया गया है तथा इन उनतीस विषयों में से सोलह विषयों के कार्य जो है उत्तर प्रदेश में ग्राम पंचायतों को हस्तांतरित किए गए हैं। तो ये इम्पोर्टेंट पॉइंट है, इन्हें आप याद रखिएगा। तो दोस्तों यहाँ पे हमने उत्तर प्रदेश पंचायती राज से संबंधित जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट और पॉइंट बन सकते थे उनको हमने कवर कर लिया है। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thanks for watching, thank you.